पास तेरे उड़ आए, पास तेरे उड़ आए।
ओम शांति। ये दुनिया माया जाल है और वो दुनिया जहाँ से हम आत्माएं इस सृष्टि पर आई वो है मुक्ति धाम। जहाँ से आई और जहाँ आकर रह रही हैं, उन दोनों दुनियाओं में ज़मीन और आसमान का बेहद अंतर है। और जितना जितना हम अपनी आत्मिक स्थिति में स्थित होते हैं, उतना उतना ये अंतर स्पष्ट बुद्धि में नजर आने लगता है। और ये स्पष्टता ही हमारे पुरुषार्थ की गति को तीव्र करती है। जब तक स्पष्ट नहीं है तो लक्ष्य भी धुंधला नजर आता है, तो पुरुषार्थ भी ढीला हो जाता है। जब अंतर स्पष्ट हो जाता है, सही और गलत में, अंधकार और प्रकाश में, मृत्यु और अमरत्व में, तो पुरुषार्थ की गति उड़ती कला वाली हो जाती है। इसलिए बाबा बार बार हमें स्व की, स्वपिता की, स्वदेश की स्मृति दिलाते हैं, ताकि हमारी बुद्धि इस दुनिया से, इस माया जाल से ऊपर उपराम हो जाए। तो आज भी बाबा हमें बहुत सारी स्मृतियां दिलाने के लिए, बुद्धि को पवित्र बनाने के लिए श्रीमत दे रहे हैं। हम सुनेंगे बाबा के मधुर महावाक्यों में। आज है सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार तेईस। बाबा के मधुर महावाक्य, मीठे बच्चे, तुम्हारी दिल में खुशी के नगाड़े बजने चाहिए, क्योंकि बेहद का बाप तुम्हें बेहद का वर्षा देने आया है। कितनी खुशी की बात है, है ना? किसी को बेहद की प्रॉपर्टी मिल रही है तो अंदर खुशी के नगाड़े बजने चाहिए। परंतु जिसके अंदर ये अनुभूति है वो खुश हो जाता है। अनुभव नहीं होता तो फिर खुशी भी नहीं होती। प्रश्न है, माया ने मनुष्यों को किस भ्रम में भरमा दिया है जिस कारण वे स्वर्ग में चलने का पुरुषार्थ नहीं कर सकते? हुँ? कौन सा है वो भ्रम? पूरा माया जाल है। उत्तर है, माया का यह जो पिछाड़ी का पंप है। सौ वर्ष के अंदर एरोप्लेन, बिजली आदि क्या क्या निकल गया है। इस पंप को देखते हुए मनुष्य समझते हैं स्वर्ग तो यहाँ ही है, धन है, महल है, गाड़ियां हैं, बस हमारे लिए यहाँ ही स्वर्ग है। यह माया का सुख है जो भरमा देता है। इसके कारण ही वे स्वर्ग में चलने का पुरुषार्थ नहीं करते हैं। तो ये जो भ्रम है ये मनुष्य आत्मा को कंफ्यूज कर देता है, उसको ईश्वरीय राह पर चलने नहीं देता है। आज का गीत है
सबकी भाग्य विधाता माता माता माता, सबकी भाग्य विधाता माता।
ओम शांति। अब यह तो बच्चों को समझाया गया है कि जो होकर जाते हैं उनकी महिमा गाई जाती है। गीता है ना, माता ओ माता। भारतवासी तो जानते नहीं, विद्वान पंडित भी नहीं जानते। जगत अम्बा अर्थात जगत के मनुष्यों को रचने वाली।
तुम जानते हो जिसको जगत अम्बा कहते हैं वह अभी बच्चों के सम्मुख बैठी है। साकार मुरली है तो समय मम्मा वहीं सम्मुख बैठे हैं, तो इसीलिए हम भी इस समय अपनी बुद्धि में मम्मा के चित्र और चरित्र को बिल्कुल सम्मुख रखकर महावाक्य सुनेंगे। तो बाबा कहते भक्ति मार्ग में तो ऐसे ही गाते आए हैं, तुम बच्चों को अभी ज्ञान मिला है, अर्थात जगत अम्बा का परिचय मिला है। जगत अम्बा के नाम से भी भिन्न भिन्न अनेक चित्र बनाए हैं, माँ के विभिन्न रूप हैं। वास्तव में है तो एक ही जगत अम्बा। उनको ही काली कहो, सरस्वती कहो, दुर्गा कहो। ढेर नाम रखने से मनुष्य मूंझ गए हैं। काली कलकत्ते वाली भी कहते हैं, परंतु ऐसा चित्र तो होता नहीं। बाप कहते हैं यह सब भक्ति मार्ग की सामग्री है। जब से भक्ति मार्ग शुरू होता है तब से रावण राज्य भी शुरू होता है। यह तो मनुष्य जानते नहीं कि रावण क्या है, राम क्या है। यह बेहद की कहानी है। वो तो बस रामायण शास्त्र बैठकर पढ़ते हैं, परंतु बाबा बताते हैं कि यह हद की बातें नहीं है, ये तो बेहद की कहानी है। तुम बच्चे अब जानते हो रावण राज्य पूरा हो फिर राम राज्य शुरू होता है। राम जरूर सुख देने वाला होगा, हम्म रावण जरूर दुख देने वाला होगा। भारत में रावण राज्य है तो उनको शोक वाटिका कहा जाता है। तो द्वापर से रावण का राज्य शुरू हुआ और ये दुनिया धीरे धीरे शोक वाटिका में कन्वर्ट हो गई। बाप ने समझाया है तुम सब इस समय रावण राज्य में हो। इस समय सारी दुनिया में रावण का राज्य है, विकारों का राज्य है। मुख्य भारत की ही बात है। क्यों मुख्य भारत की बात है? क्योंकि भारत में ही राम राज्य होकर गया है, तो मुख्य तौर पर भारत की कहानी कहेंगे। रावण राज्य में तुम भ्रष्टाचारी बन गए हो। राम अर्थात बेहद का बाप है, सुख देने वाला।
इस समय सभी मनुष्य हैं आसुरी मत पर। बाकी रावण कोई दस शीश वाला नहीं है जो दुनिया में दिखाते हैं, ऐसा तो रावण नहीं है। यह है पांच विकारों की मत, इसलिए शीश दिखाया है, जिसको रावण मत कहा जाता है। विकारी मत के कारण मनुष्य का ये हाल हुआ है। शोक वाटिका में सब चले गए हैं। शिव बाबा की मत है श्रीमत, जो किसको मिल रही है? हम बच्चों को मिल रही है। अभी आसुरी संप्रदाय है ना, यह बेहद की बात है। श्रीमत से इक्कीस जन्म सुख पाते हो, आसुरी मत से तिरसठ जन्म तुमने दुख पाया है। तुम जानते हो यह रावण है बड़े ते बड़ा दुश्मन, जिसको जलाते रहते हैं। समझते नहीं कि आखिरी इन रावण को जलाना हम बंद कब करेंगे, ये नहीं पता किसी को। कहते हैं यह रावण को जलाना तो परंपरा से चला आता है, परंपरा से चला आ रहा है और चलता रहेगा। एफिजी बनाए जलाते रहते हैं। बरोबर इस रावण ने सबको दुख दिया है, खास भारत को। तो रावण बड़ा दुश्मन हुआ ना, परंतु इस बेहद के दुश्मन का किसको पता नहीं है। वो तो स्थूल रूप में रावण को समझते हैं कि सच में ऐसा कोई राजा था जो लंका पर राज्य करता था, परंतु वास्तव में तो ऐसा नहीं है। बेहद का बाप आकर बेहद का सुख देते हैं ना। हद का सुख तो इस दुनिया में भी थोड़ी देर के लिए मिल जाता है, साधनों से भी मिल जाता है, व्यक्तियों से भी मिल जाता है, परंतु बेहद का सुख इसकी कोई हद नहीं है। वो बेहद का सुख बेहद का बाप आकर हम बेहद के बच्चों को देते हैं। ऐसी सहज बात भी कोई विद्वान पंडित आदि नहीं जानते, तुम बच्चे जानते हो। हुँ? कोई विद्वान पंडित जो बातें नहीं जानते, वो बच वो सारी बातें हम बच्चे जानते हैं। हमको बेहद के बाप से सुख का वर्षा लेना है, परंतु फिर क्या होता है? लेना तो है, फिर क्या होता है? फिर घड़ी घड़ी तुम बाप को भूल जाते हो, जिससे लेना है उसी को भूल जाते हैं।
भक्ति मार्ग में तुम पुकारते आए हो, हे बाबा रहम करो, मर्सी ऑन मी। मर्सी तो करता रहता हूँ। जिस जिस भावना से देवताओं की पूजा करते हैं तो अल्पकाल का सुख जरूर देता हूँ, है ना। पूजा करते हैं हम देवी देवताओं की, पर देता कौन है? शिव बाबा। वही दाता है, वही विधाता है। तो बाबा कहते हैं जिस जिस भावना से देवताओं की पूजा करते हैं तो अल्पकाल का सुख जरूर देता हूँ, और कोई सुख दे नहीं सकता। मैं ही हूँ सुखदाता। भक्ति मार्ग में भी देने वाला मैं हूँ। कहते हैं गॉड फादर ने यह दिया। जिस देवी देवता की पूजा करते हैं उसको भी तो भगवान मानते हैं ना, तो देता कौन है? जो सच में भगवान है। लेकिन पूजा हम किसकी करते हैं, महिमा हम किसकी करते हैं? देवी देवताओं की। तो बाबा कहते हैं भगवान के लिए कहते हैं, फिर ऐसे क्यों कहते हो यह धन फलाने साधु ने दिया? हम्म, ऐसे क्यों कहते हैं, जबकि सुख देने वाला है ही एक बाप। ज्ञान नहीं है ना, तो फिर कह देते हैं। गाते भी हैं, हे भगवान हमारे दुख दूर करो। फिर ऐसे क्यों कहते हम्म फलाने साधु ने हमारा यह दुख दूर किया, बच्चा दिया। समझते हैं उनकी कृपा से सुख मिला। दुनिया में तो यही समझते हैं, है ना। कोई साधु महात्मा के पास जाते हैं, वो आशीर्वाद देते हैं और हो जाता है बच्चा, तो फिर सोचते हैं शायद उन्हों उनकी कृपा से, उनके आशीर्वाद से हुआ है। परंतु बाबा बताते हैं ना, उनको भी ईश्वर मान के आप श्रद्धा भावना पूजा अर्चन करते हो, परंतु देता कौन है? मैं देता हूँ। धंधे में फायदा होता है तो समझते हैं गुरु कृपा हुई। नुकसान होता है तो ऐसे नहीं कहते हैं कि गुरु की अकृपा हुई। हम्म बेचारे भक्त लोग समझने बगैर जो आया सो कहते रहते हैं, बुद्धि नहीं लगाते भक्ति में, इसलिए अंधश्रद्धा है। जो सुनते हैं उस पर फॉलो करते रहते हैं। यह भी ड्रामा, बाबा दादा गहराई में नहीं जाते, परंतु सिंपल ड्रामा।
अब बाप आकर तुम्हें अपना बनाते हैं। बाप से प्रीत रखने में भी माया बहुत विघ्न डालती है। बाबा से प्रीत रखने नहीं देती, एकदम क्या करती है, मुंह फिरा देती है। इक्कीस जन्म का सुख देने वाले बाप से फारकती दिला देती है। देखो वंडरफुल है ये माया। बाप समझाते हैं भक्ति मार्ग और ज्ञान मार्ग में रात दिन का फर्क है। भक्ति करते करते जब कंगाल बन जाते हैं तब फिर बाप आकर ज्ञान देकर इक्कीस जन्म के लिए तुमको माला माल कर देते हैं। देखो जब हम बहुत दुखी हो जाते हैं, बिल्कुल अशांत हो जाते हैं, बिल्कुल पतित बन जाते हैं, तब बाबा आकर हमें सुखी बनाते हैं, पावन बनाते हैं, है ना। तो बाबा कहते हैं वह भक्ति तो तुम जन्म बाय जन्म करते रहे, अल्पकाल सुख मिलता है, दुख तो बहुत है ना। बाप कहते हैं मैं आया हूँ तुम्हारा जो गवाया हुआ राज्य है वह देने, जो रावण के प्रभाव में आकर विकारों के कारण गवा दिया, स्वराज्य अधिकारी से पराधीन बन गए। बाबा फिर से हमें वो राज्य भाग्य, वो सारी प्राप्तियां देने आए हैं। तो बाबा कहते हैं बेहद की बात हुई ना, ये कोई हद के राज्य की बात नहीं है, हद की प्राप्तियों की बात नहीं है, बेहद की प्राप्तियों की बात है, बाकी और कोई बात नहीं। यह लक्ष्मी नारायण आदि वाइसलेस देवताएं थे, निर्विकारी देवताएं थे। उन्हों के महलों में कितने हीरे जवाहरात होंगे, याद आता है ना? बिल्कुल स्मृतियों को पीछे लेकर जाओ और जो जो बाबा सीन्स दिखा रहे हैं उनको देखो। तुम आगे चलकर बहुत कुछ देखेंगे। जितना नजदीक आते जाएंगे, जितनी अवस्था ऊंची होती जाएगी ना, उतना स्वर्ग के सीन देखते जाएंगे। कितनी बड़ी बड़ी दरबार होगी, बुद्धि के सामने लेकर आओ। बड़ी बड़ी दरबार होगी, खिड़कियों पर सोने हीरे जवाहरों का कितना अच्छा श्रृंगार होगा। बस यह रात पूरी होकर दिन शुरू होगा।
जो वैकुंठ तुम दिव्य दृष्टि से देखते हो वह प्रैक्टिकल में जरूर देखेंगे। बस सतयुग आया कि आया। जो विनाश दिव्य दृष्टि से देखा है वह प्रैक्टिकल में, वह फिर प्रैक्टिकल में देखेंगे। तुम्हारे अंदर तो खुशी के नगाड़े बजने चाहिए। बज रहे हैं, आवाज तो नहीं आ रही है पर बज रहे हैं। हम बेहद के बाप से बेहद का वर्षा ले रहे हैं। सोचो किसी को धन की वर्षा हो रही हो, स्थूल धन की, कितना खुश हो रहा होगा, और हम पर अविनाशी खजानों की वर्षा हो रही है। आत्मा स्वीकार कर रही है, तो खुशी के नगाड़े बजने चाहिए। हम बेहद के बाप से बेहद का वर्षा ले रहे हैं। यह चित्र तो कोई एक्यूरेट नहीं है, वह तुम सब दिव्य दृष्टि से देखते हो। वहां जाकर रास आदि करते हो। कितने चित्र आदि बनाते थे। हम्म जो कुछ दिव्य दृष्टि से बाप ने दिखाया है वह फिर प्रैक्टिकल जरूर होगा। तुम जानते हो यह छीछी दुनिया खत्म हो जाएगी। तुम यहाँ बैठे हो श्रीमत पर अपना स्वराज्य लेने के पुरुषार्थ में। कहाँ वह भक्ति मार्ग, कहाँ यह ज्ञान मार्ग। यहाँ भारत का हाल देखो क्या हुआ है। खाने के लिए अन्न नहीं, बड़े बड़े प्लान बना रहे हैं। टाइम है बाकी थोड़ा। उनका प्लान और तुम्हारा प्लान देखो कैसा है। एक है वो है जिस्मानी गवर्नमेंट, वो अपने प्लान बनाती है, पर रूहानी गवर्नमेंट के प्लान, ईश्वरीय प्लान डिफरेंट है। यह बातें कोई शास्त्रों में नहीं है। रामायण आदि में कितनी कहानियां दी हैं, परंतु ऐसे तो है नहीं। रावण को फिर वर्ष वर्ष क्यों जलाते हैं? रावण को जलाया तो वह खत्म हो जाना चाहिए ना। भक्ति मार्ग की आमदनी कैसी और ज्ञान मार्ग की आमदनी कैसी है? बाबा एकदम भंडारा भर देते हैं। भक्ति मार्ग में भी क्या करते हैं? स्थूल रूप में हर चीज जो सूक्ष्म में होकर गई है ना, उसको सेलिब्रेट करते हैं, कमाई करते हैं। यहाँ पर अविनाशी कमाई है।
तो बाबा कहते हैं उसके लिए मेहनत है, पवित्र जरूर रहना पड़े। सबसे बड़ी मेहनत क्या है? प्योरिटी। केवल तन की नहीं, मन की भी, धन की भी, व्यवहार की भी, संबंध की भी, दृष्टि की, वृत्ति की, कृति की, सब प्रकार की पवित्रता। गाते भी हैं, अमृत छोड़ विष काहे को खाए। अमृत नाम से अमृतसर में एक तालाब बना दिया है, नाम ही है अमृतसर सरोवर। तो बाबा कहते हैं तालाब में डुबकी मारते हैं। मानसरोवर नाम का भी एक तालाब बना दिया है। हुँ? मानसरोवर का अर्थ भी नहीं समझते। हुँ? मानसरोवर अर्थात निराकार परमपिता परमात्मा ज्ञान सागर मनुष्य के तन में आकर यह ज्ञान सुनाते हैं ना? है बात इस ज्ञान अमृत की। उन्होंने स्थूल रूप से अमृतसर मानसरोवर बना दिया है। मनुष्यों ने कथाएं आदि कितनी बैठ बनाई है। सर्वशास्त्रमयी शिरोमणि गीता। कथाएं बहुत हैं, परंतु सभी शास्त्रों की सिर की मणि, टॉप मोस्ट है ना, ज्ञान जिसमें है वो है गीता। फिर उसमें श्री कृष्ण वाच लिख दिया है, उसे भी खंडन कर दिया। फिर श्री कृष्ण के लिए भी कितनी बातें लिख दी हैं। सर्प ने डसा, स्त्रियों को भगाया, कितने झूठे कलंक लगाए हैं, है ना। भक्ति मार्ग में अलंकृत भाषा में लिखा और उसी चीज को इंसान ने सोचा कि ये तो प्रैक्टिकल में हुआ होगा, परंतु बाबा अब सब बातों का आध्यात्मिक राज हमें समझाते हैं। तो बाबा कहते हैं अभी तुम समझा सकते हो, श्री कृष्ण की तो बात ही नहीं है, यह तो ब्रह्मा द्वारा परम पिता परमात्मा सभी वेदों शास्त्रों ग्रंथों का सार बैठ बतलाते हैं। नंबर वन है श्रीमद् भगवत गीता। भारतवासियों का धर्मशास्त्र एक ही है, उसको खंडन कर दिया है तो बाकी जो बाल बच्चे वेद शास्त्र हैं सब खंडन हो गए हैं। माता को खंडन कर दिया तो जो बच्चे हैं वो भी एक तरह से खंडित हो गए हैं।
बाप कितनी अच्छी रीति समझाते हैं, फिर भी क्या होता है, चलते चलते माया के थप्पड़ खाते रहते हैं, धारणा नहीं करते हैं। क्यों थप्पड़ खाते हैं? धारणा में कमी है। यह है युद्ध स्थल। तुम हो बच्चे जो ब्राह्मण बने हो। गीता आदि में तो कोई ऐसी बातें लिखी नहीं है। ब्रह्मा की मुखवंशावली है, ब्रह्मा द्वारा यज्ञ रचा गया। रुद्र ज्ञान यज्ञ तो बरोबर है। फिर युद्ध का मैदान कहाँ से आया? फिर युद्ध का मैदान कहाँ से आया? गाया भी हुआ है राजस्व अश्वमेध यज्ञ। यह जो रथ है उसको हम बलि चढ़ाते हैं। कौन सा रथ? ये तन, तन मन धन सब कुछ तेरा कर देते हैं, बलि चढ़ जाते हैं। वह फिर दक्ष प्रजापति का यज्ञ रच घोड़े को बैठ स्वाहा करते हैं। भक्ति मार्ग में बस प्रतीकात्मक रूप से घोड़े को, बकरे को स्वाहा करते हैं, बलिदान देते हैं। लेकिन बाबा सच में हमने अपना तन मन धन सब ईश्वरीय यज्ञ में स्वाहा किया। उसकी यादगार है कि वो अश्व को स्वाहा कर देते हैं। तो बाबा कहते हैं क्या क्या लिख दिया है। तुम जानते हो सतयुग में भारत स्वर्ग था, तो जरूर वहां बहुत थोड़े ही होंगे, देवी देवता थोड़े थे। जमुना के कंठे पर बरोबर राज्य होगा, भारत परिस्तान होगा। सिर्फ देवी देवताएं राज्य करते होंगे। वहां तो गर्मी आदि होती नहीं, जो कश्मीर शिमला आदि जाना पड़े, है ना, वहां नहीं होगी। तत्व भी बिल्कुल सतो प्रधान हो जाते हैं। यह भी समझने वाले समझें। सतयुग को स्वर्ग कहा जाता है, कलयुग को नर्क कहा जाता है। द्वापर को इतना नर्क नहीं कहेंगे, इतना नर्क नहीं होता है द्वापर में, फिर भी बहुत कुछ अच्छा होता है, लेकिन कलयुग अंत तक तो बिल्कुल नर्क हो जाता है। त्रेता में भी दो कला कम होती है, सबसे जास्ती सुख कहाँ है? स्वर्ग में है। कहते हैं फलाना स्वर्ग पधारा, दुनिया में भी कहते हैं, परंतु स्वर्ग का अर्थ नहीं समझते हैं। स्वर्गवासी हुआ तो जरूर नर्क में था ना, बिल्कुल ना। अगर स्वर्गवासी हुआ, स्वर्ग में गया, तो यानी यहाँ स्वर्ग नहीं है, फिर यहाँ क्या है? डेफिनेटली नर्क है। हर एक मनुष्य नर्क में है। अभी बाप तुमको बेहद का राज्य देते हैं, वहां तो सब कुछ तुम्हारा रहेगा, है ना। सतयुग में सब कुछ हमारा रहेगा। तुम्हारी पृथ्वी, तुम्हारा आकाश, तुम्हारा जल, तुम्हारी वायु, तुम्हारी अग्नि, पांचों तत्व तुम्हारे। तुम अटल अखंड शांतिमय राज्य करेंगे। दुख का नाम ही नहीं होगा, होने की तो बात ही अलग है, नाम भी नहीं होगा। तो उसके लिए कितना पुरुषार्थ करना चाहिए। बाबा टेम्पटेशन देते हैं तो फिर मेहनत तो करनी चाहिए ना। अवस्थाएं बच्चों की कैसी हैं, जानते भी हैं। हमारे मम्मा बाबा बहुत अच्छी रीति पुरुषार्थ करते हैं, क्यों नहीं हम भी पुरुषार्थ कर वर्षा लेवें। जब मम्मा बाबा ले सकते हैं तो हम भी तो ले सकते हैं ना। बाप कहते हैं बच्चे थक मत जाना, पुरुषार्थ करते करते थक मत जाना, श्रीमत पर चलते रहना। श्रीमत को कभी भूलना नहीं, न देने वाले को भूलना, न वर्षे को भूलना, न श्रीमत को भूलना। इसमें बड़ी सावधानी चाहिए ना। श्रीमत पटरी की तरह जरा से इधर से उधर हुए, बस ट्रैक से आउट। जो कुछ करो पूछो, बाबा हम इसमें मूंझते हैं, इसे करने में हमारे ऊपर कोई पाप तो नहीं लगेगा। हर कदम उठाने से पूर्व बाबा से वेरीफाई कराओ। बाबा कहते हैं बाबा कभी कोई से लेता नहीं है। भक्ति मार्ग में भी ईश्वर अर्थ दान करते हैं तो रिटर्न में फिर लेते हैं। हुँ? शिव बाबा लेकर क्या करेंगे? बाबा को क्या करना है? उनको कोई महल तो नहीं बनाने हैं।
सब कुछ बच्चों के लिए करते हैं। मकान बनवाते हैं, वह भी तुम्हारे पिछाड़ी में रहने लिए। बाबा को खुद थोड़ी ना कुछ चाहिए, सब बच्चों के लिए है। तुम्हारा यादगार मंदिर भी यहाँ है, दिलवाड़ा टेम्पल, तुम भी यहाँ बैठे हो। जो सर्विसेबल बच्चे हैं वह आगे चल बहुत रौनक देखेंगे। हम्म, बिल्कुल बुद्धि में स्पष्ट सतयुग के नज़ारे नजर आएंगे। यहाँ बैठे बैठे चक्र लगाते रहेंगे स्वर्ग में। सब तैयार है बिल्कुल। तो इस दुनिया से बुद्धि योग हटाना बहुत ज़रूरी है। फिर वहाँ जाकर महल बनाएंगे। मकान की कंपटीशन होती है ना, किसका बड़ा महल होगा, है ना, कंपटीशन होगी। अभी सौ वर्ष में कितना बनाया है, हुँ? भारत को जैसे बहिश्त बना दिया है। तो वहाँ सौ वर्ष में समझते हो क्या नहीं होगा। जब यहाँ कलयुग में सौ वर्ष के अंदर साइंस ने क्या से क्या परिवर्तन कर दिया, तो वहाँ सौ वर्ष में क्या नहीं हो जाएगा। साइंस सारी तुमको वहाँ काम में आती है। साइंस का सुख ही वहाँ है। यहाँ तो दुख सुख दोनों है, वहाँ बस सुख है, यहाँ तो दुख है। साइंस पर कितनी मेहनत करते हैं। तुम बच्चे समझते हो कि यह सिर्फ फाफा मार रहे हैं, यानी यह सिर्फ अपनी बड़ाई कर रहे हैं। अल्पकाल क्षण भंगुर सुख है, टेम्परेरी है। यह माया का पिछाड़ी का पॉम्प है। यह एरोप्लेन, रॉकेट आदि में अभी जाते हैं। आगे यह सब साधन थे नहीं, बिजली आदि भी नहीं थी। यह सब है माया का सुख जो मनुष्य को भरमाता है। मनुष्य समझते हैं बस यही स्वर्ग है। विमान आदि स्वर्ग में थे, अभी स्वर्ग है ना। यह नहीं समझते कि स्वर्ग के लिए तो अब तैयारी हो रही है। समझते हैं धन है, महल है, बस हमारे लिए यहाँ ही स्वर्ग है। अच्छा, तुम्हारी तकदीर में यही स्वर्ग है। हमको तो मेहनत कर सच्चे सच्चे स्वर्ग में चलना है। यह माया का स्वर्ग। तो देख लो कौन से स्वर्ग में जाना है, सच्चे या झूठे, ऑप्शन दोनों हैं। तो बाबा कहते जिसके लिए तुम पुरुषार्थ करते हो, पुरुषार्थ में ढीला नहीं पड़ना है।
गृहस्थ व्यवहार में रह पुरुषार्थ करना है, सर्विस करनी है। खुद पवित्र बन, फिर अपने मित्र संबंधियों आदि को भी लायक बनाओ, मीठी मीठी बातें सुनाओ। बाबा ने दो बाप की पॉइंट बहुत अच्छी रीति समझाई है। वर्षा बाप से मिलता है जायदाद का।
अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लगे रूहानी बच्चों पे रूहानी बाप दादा का दिलो जान सिको प्रेम से नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार याद प्यार और गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार पहला, पुरुषार्थ में कभी भी थकना नहीं है। बड़ी सावधानी से श्रीमत पर चलते रहना है, मूंझना नहीं है। दूसरा, कोई भी पाप कर्म नहीं करना है। सच्चे सच्चे स्वर्ग में चलने लिए पवित्र बनने और बनाने की सेवा करनी है। वरदान है निश्चय बुद्धि बन, लौकिक में अलौकिक भावना रखने वाले डबल सेवाधारी ट्रस्टी भव। इतना अच्छा वरदान मिला, डबल सेवाधारी ट्रस्टी भव। कब बनेंगे? जब निश्चय बुद्धि बनकर लौकिक में अलौकिक भावना रखेंगे। है लौकिक लेकिन भावना अलौकिक है, बाबा के हैं। सब कुछ किसका है? बाबा का है। कई बच्चे सेवा करते करते थक जाते हैं, सोचते हैं यह तो कभी बदलना ही नहीं है। बिल्कुल दिल शिकस्त हो जाते हैं। ऐसे दिल शिकस्त नहीं बनो। निश्चय बुद्धि बन, मेरेपन के संबंध से न्यारे हो, चलते चलो। कुछ मेरा नहीं है, सब तेरा। कोई कोई आत्माओं का भक्ति का हिसाब चुकतू होने में थोड़ा समय लगता है, इसलिए धीरज धर साक्षीपन की स्थिति में स्थित हो, शांत और शक्ति का सहयोग आत्माओं को देते रहो। लौकिक में अलौकिक भावना रखो, डबल सेवाधारी ट्रस्टी बनो। स्लोगन है, अपनी श्रेष्ठ वृत्ति से वायुमंडल को श्रेष्ठ बनाना, यही सच्ची सेवा है।
वायुमंडल का आधार है हमारी वृत्ति, तो इसको श्रेष्ठ बनाना है। तो आज सभी क्या होमवर्क करेंगे? स्वयं को इस दुनिया से डिटैच करना और मन बुद्धि उस दुनिया में लगाना जहां हमें जाना है। आज सारी मुरली में बाबा ने बार बार स्वर्ग के भिन्न भिन्न नज़ारे दिखाए, तो वो नज़ारे स्पष्ट तब नजर आएंगे जब हमारी नज़रों के सामने बाबा होगा, वर्षा होगा, घर होगा। तो बार बार बुद्धि के समक्ष एक बाबा, एक मुक्ति धाम, एक जीवन मुक्ति धाम, और उससे पहले इस दुनिया से डिटैच, तो डिटैच होने का और नई दुनिया से अटैच होने का हम अभ्यास करेंगे। अच्छा, ओम शांति।
ये दिल हर पल गाता रहता एहसान तुम्हारा ओ बाबा।
ये दिल हर पल गाता रहता एहसान तुम्हारा ओ बाबा। बदली हमारी किस्मत पाके प्यार तुम्हारा ओ बाबा।
बदली हमारी किस्मत पाके प्यार तुम्हारा ओ बाबा।
प्यार तुम्हारा ओ बाबा, प्यार तुम्हारा ओ बाबा। ओ
हो हम खुश नसीब है बाबा, तेरे स्नेह से पल रहे हैं, दामन में भर के खुशियाँ फूलों सा खिल रहे हैं, फूलों सा खिल रहे हैं।
ये आंखें करती रहती बस दीदार तुम्हारा ओ बाबा। ये दिल हर पल गाता रहता एहसान तुम्हारा ओ बाबा।
ओ, ओ,
मिलता असीम सुख मन को बस तेरी ही यादों।